राम राम किसान भाइयों, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करता हूं आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और भगवान से ऐसी प्रार्थना भी करता हूं आप लोग सदैव सुखी और संपन्न रहें। मेरे प्यारे सभी अन्नदाताओं, आपके चरणों में मेरा नमस्कार। VP COW LOVER चैनल पर आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो जैसा कि आप जान ही रहे हैं कि मैं प्रतिदिन आप लोगों के लिए, अपने अन्नदाताओं के लिए एक ऐसी वीडियो बनाकर लाता हूं जिसमें हमारी गायों और भैंसों की समस्याएं होती हैं और उनका समाधान होता है। इस प्रकार की मैं वीडियो आप लोगों के लिए बनाकर ला रहा हूं। उसी क्रम में आप थंबनेल देख ही चुके होंगे। थंबनेल पर जो कुछ भी दिया हुआ है, अब ये खिलाना बंद करो, हो सकती है आपके पशुओं की या गाय भैंस की मौत। वास्तव में सही बात है मेरे अन्नदाता, मेरे किसान भाइयों, बिल्कुल सही बात है। आज मैं वही चीज़ें आपको बताऊंगा कि कौन सी चीज़ें खिलाने से हमारे पशुओं का बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है, वो मौत से गुजर सकते हैं, हमारी आर्थिक हानि हो सकती है। कौन कौन सी चीज़ें हैं जो हमें नहीं खिलानी चाहिए। तो सबसे पहले नंबर पर आते हैं सड़ा हुआ अनाज। हमारी गाय कभी-कभी हीट में नहीं आती है। हम किसी बड़े चिकित्सक से सलाह लेते हैं तो वो ये कहता है कि आप दवाइयाँ अधिक नहीं कराओ, ऐसा करो पंद्रह दिन तक आप अंकुरित अनाज खिलाओ। अंकुरित अनाज, जब हम अनाज को अंकुरित होने के लिए रखते हैं, एक दिन रख दिया, दो दिन रख दिया, हमारे पशु ने पहले दिन नहीं खाया, आपने वही रखा रहने दिया, दूसरे दिन थोड़ा बहुत खा लिया, बच गया, वो रखा रहने दिया। उसमें क्या होता है, अनाज में फफूंद आ जाती है, फफूंदी आ जाती है, काला पड़ने लगता है, जड़ें निकल आती हैं, अंकुरित हो जाता है, लेकिन पूरा रंग कुछ काला हो जाता है, कुछ सफ़ेद हो जाता है। लेकिन हम सोचते हैं अब ये बेकार तो जाने नहीं देंगे, किसी न किसी तरीक़ा से हम अपने पशु को खिलाएंगे, और आप वो अंकुरित अनाज खिला देते हैं। सबसे पहली चीज़। अब दूसरे नंबर पर हम आ रहे हैं, हमारे घर में होली पर, दिवाली पर या विशेष अवसरों पर फल आते रहते हैं। हम लोग कुछ फल खा लेते हैं, कुछ फल बच जाते हैं, कुछ सड़ जाते हैं फल, आधे आधे सड़ गए, आधे आधे ठीक है। हमने क्या कहा, जाओ बेटा लो गाय के ये फल डाला, जाके गाय खा लेगी। अरे मेरे अन्नदाताओं, उस फल में कीड़े पड़ गए हैं, उस फल में जहर उत्पन्न हो गया है। जो बचे हुए फल आप अपनी गाय भैंस के, अपने पशुओं के डालते हैं, उसमें जहर उत्पन्न हो चुका है, बीमारियां उत्पन्न हो चुकी हैं।
तो दूसरे नंबर पर आप सड़े हुए फल नहीं खिलाएंगे। तीसरे नंबर पर हम आते हैं, हमारे घर में ब्रेड वगैरह आती रहती है, हम ब्रेड खाते रहते हैं, लेकिन दो चार ब्रेड हर दिन बच जाती हैं, वो हम एक बर्तन में कहीं पर डालते रहते हैं कि ये बच जाएंगे तो हम अपनी गाय भैंस के इनसे सानी लगा देंगे, इनकी फीड देंगे, उसमें मिला देंगे, ऐसा हम सोचते रहते हैं। और हमारे पास जब इस प्रकार की ब्रेड काफ़ी हो जाती है इकट्ठी, फिर हम सोचते हैं ये चोकर भी इकट्ठा हो गया है, चलो मिलाकर पानी में भिगो करके इसके गाय के सानी लगा दें। मेरे प्यारे अन्नदाताओं, इन ब्रेड में भी जहर उत्पन्न हो चुका है। जो ब्रेड बची हुई आप गाय भैंस के डालने जा रहे हो, इनमें जहर उत्पन्न हो चुका, और ऐसा जहर जो जानवर की मौत तक कर सकता है। अब आगे आते हैं अगले पॉइंट पर, सड़ी हुई सब्जियां। हम सब्जियां लाते रहते हैं, फ्रिज में रखते रहते हैं, कभी-कभी फ्रिज में नहीं रखते हैं, हमारे घर पर ही पड़ी रहती हैं, उसमें से आधी सब्जियां ख़राब हो गई हैं और आधी सब्जियां अच्छी हैं। जैसे ही सामने देखिए साइड में अच्छी हैं कुछ सब्जियां, कुछ ख़राब हैं। अरे हमारे पशु को कोई दिक्कत नहीं, उसे खाने से मतलब होता है। आप सड़ा डालेंगे तो खा लेगा और अच्छा डालेंगे तो खा लेगा। हम वो सब्जियां डाल देते हैं, उनमें भी टॉक्सिन तैयार हो चुके, जहर तैयार हो चुका है, जानवर की मौत तैयार हो चुकी है। आप लोगों से निवेदन है, आप ऐसी सब्जियां भी नहीं खिलाइएगा। आपको जो कुछ भी बचा हुआ मटेरियल ताज़ा ताज़ा खिला दें तो बेटर रहेगा। क्यों दो दिन चार दिन सड़ाते रहते हैं, उसके बाद खिलाते हैं। अगले पॉइंट पे आते हैं, सड़ा हुआ आटा। हमारे घर में चलनी से छानते हैं आटा और कभी-कभी बच जाता है तो क्या एक हमारा बर्तन होता है जिसमें हम गाय भैंस के लिए अलग आटा निकालते रहते हैं, और वो पड़ा पड़ा काफ़ी दिन पुराना हो जाता है। कभी कोई पड़ोसी आया, लो बहन जी, लो भैया, ये आटा हमारे घर का बचा हुआ अपनी गाय भैंस को दे देना, ये चोकर बची हुई है आप दे देना। आपने कभी निरीक्षण किया है उस चोकर और उस आटा में कितने कीड़े पड़े हुए हैं, कितने घुन तैयार हो गए, आपने कभी निरीक्षण किया? नहीं किया। अरे भाई साहब, आप खिलाते ही हैं तो कोई बात नहीं, लेकिन उसको अच्छी तरीके से धूप में सुखाइए, उसके कीड़े एकदम साफ कीजिए, तब खिला सकते हैं। नहीं, हमें तो जैसा मिला, चाहे उसमें घुन हुए या सुड़ी हुई या कीड़े हुए, कुछ भी हुए, मैंने पानी में भिगोया, सुबह होती सानी लगा दी। ये मौत ही तो खिला रहे हैं हम। अगले नंबर पर आते हैं, सड़ी हुई चपातियाँ, सड़ी हुई रोटियाँ। हम अपने घर में दो दो चार चार रोटियां बचती रहती हैं, डालते रहते हैं, बचती रहती हैं, डालते रहते हैं। हमारे पड़ोसी भी होते हैं, वो देखते हैं कि भैया की गाय है, गाय के लिए चलो रोटियां इकट्ठी करते रहो। दो दिन चार दिन उन्होंने अपने घर पर रोटियां इकट्ठी की।
और कभी हमने दूध उनके घर पर दे दिया या मट्ठा दे दिया, उन्होंने कहा अरे भैया ये हमारे घर पे थोड़ा बचा हुआ है वो लेते जाओ। हम बड़ा खुशी खुशी गए और वहाँ से ले आए जाकर। लाने के बाद हमने अपनी बाल्टी में भिगो दिया, सुबह होती उससे साने। कभी आपने देखा ये सड़ा हुआ जो रोटी है, इतनी मटेरियल हमने बताई है, ये बहुत हानिकारक होती है। यदि आपको कोई भी अनाज खिलाना है, कोई रोटी खिलानी है, फल खिलाने हैं, सब्जियां खिलानी हैं, तो फिर आप तुरंत ताज़ी ताज़ी बच्चे हैं तो वैसे ही खिला दिया करो ना शाम को। क्यों दो दिन चार दिन का ये इंतज़ार करते हो कि हम सानी लगाएंगे, सानी में ऐसा मिक्स करके देंगे? नहीं, ये सब गलत चीज़ है। अब इनसे क्या होता है, इन सब चीज़ों से सबसे पहली चीज़, ये जितना सड़ा हुआ रॉ मटेरियल है, रोटर रोटन मटेरियल है, हमारे पशु के पेट में जाता है तो वो एकदम गैसें उत्पन्न करता है, जहरीली गैसें। उन जहरीली गैसों से हमारे पशु का सबसे पहले तो पेट फूलता है, उसका हम ट्रीटमेंट कराएं। अफरा लग जाता है, ब्लॉट लग जाता है, अपच हो जाती है, उसका हम इलाज कराएं भैया। उसके बाद फिर लिवर में इन्फेक्शन होने लगता है, पेट में कीड़े तैयार हो जाते हैं और लिवर फ्लूक तैयार हो जाते हैं, उससे भी हमारे पशु की मौत हो सकती है। इतनी चीज़ें हो गई हैं। और जितने भी रोग हमारे शरीर में या पशु के शरीर में पनपते हैं वो हमारे पेट के ही द्वारा पनपते हैं। जब हम गाय भैंस अपने या अपने पेट में कोई भी गंदगी ही इकट्ठी करेंगे तो उससे प्रोटीन, एनर्जी, विटामिन ये सब चीज़ तैयार नहीं होंगे, उनसे जहर उत्पन्न होगा और बीमारियां उत्पन्न होगी और मौत का कारण बनेगा, फूड पॉइजनिंग हो। आज के लिए बस इतना ही। आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ अपने दो अन्नदाताओं के लिए, हमारे दो अन्नदाताओं के लिए ये वीडियो शेयर ज़रूर कीजिएगा, जिससे हमारे अधिक से अधिक अन्नदाता इसका लाभ उठा सकें और अपने पशुओं को सुरक्षित रख सकें। और फिर मिलते हैं अगली वीडियो हम आपके लिए ला रहे हैं, फूड पॉइजनिंग हो गई है तो उस फूड पॉइजनिंग का हम उपचार कैसे करें, उस पर अगली वीडियो लेकर आ रहे हैं। तब तक के लिए जय राम जी की।